को प्रेज लॉर्ड, जय मसीह की, शालोम। मैं एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ। आ, हम अन्य अनन्य भाषा के बारे में पिछले कुछ हफ्तों से सीख रहे हैं और ये भाग दो है जिसमें हम अनन्य भाषा में प्रार्थना के लाभ के बारे में सीख रहे हैं। तो बिना ज़्यादा समय लेते हुए मैं आगे बढ़ूंगा। अनन्य भाषा के लाभ क्या है? तो पहले चार लाभ के बारे में हमने भाग एक में पढ़ा, समझा, जाना। अगर आप भाग एक नहीं देख पाए तो benefits of praying in tongues आप जाकर यूट्यूब पर हमारे चैनल पर ज़रूर देख सकते हैं, उसका पार्ट वन। तो पहले चार लाभ जो थे मैं दोबारा बताना चाहता हूँ। पहले चार लाभ ये थे, जो अनन्य भाषा में प्रार्थना करता है वो अपनी उन्नति करता है। पवित्र शास्त्र बाइबल में लिखा है, पहला कुरिन्थियों उसका चौदह अध्याय और उसकी चौथी आयत में इसके बारे में लिखा है। और दूसरा लाभ जो हमने अनन्य भाषा के बारे में समझा वो ये था कि इसके प्रार्थना करने से हमारा विश्वास का बढ़ोतरी होता है। तीसरा हमने देखा हम परमेश्वर की सिद्ध इच्छा के मुताबिक प्रार्थना करते हैं। चौथा लाभ जो हमने देखा, हम अपने पूरे देह पर लगाम लग जाता है, जिसके बारे में हमने याकूब की पत्री तीसरा अध्याय दूसरी आयत तीसरी आयत में जिसके बारे में अच्छी तरह समझा है। तो कृपया भाग एक जरूर देखें अगर आपने नहीं देखा तो। तो आ, अब आगे बढ़ूंगा पॉइंट फाइव की तरफ और इसके बारे में लिखा है पहला कुरिन्थियों उसका चौदह अध्याय दूसरी आयत में, जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहां पर लिखा है जो अन्य भाषा में बातें करता है वह मनुष्य से नहीं करता, मनुष्य से नहीं परंतु परमेश्वर से बातें करता है, इसलिए उसकी कोई नहीं समझता क्योंकि वह भेद की बातें आत्मा में होकर बोलता है। तो मनुष्य से बात नहीं कर रहा जो अनन्य भाषा में प्रार्थना कर रहा है। अगर कोई कह रहा है कि भाई तुम्हारी कुछ समझ नहीं आ रही, तुम बोल क्या रहे हो, उनको कहो भैया तुम्हारे से बात नहीं हो रही, मेरी परमेश्वर से बात हो रही है, परमेश्वर के आगे प्रार्थना विनती हो रही है। क्योंकि बाइबल में लिखा है उसकी कोई भी नहीं समझता। दुनिया के किसी भी देश में कोई भी भाषा बोलने वाला व्यक्ति नहीं समझता वो व्यक्ति क्या बोल रहा है। तो क्योंकि जो अन्य भाषा में बातें करता है वह मनुष्य से नहीं परंतु परमेश्वर से बातें करता है, इसलिए कि उसकी कोई नहीं समझता, क्योंकि वह भेद की बातें, भेद की बातें, भेद की बातें आत्मा में होकर बोलता है। भेद की बातें, मिस्ट्रीज, मिस्ट्रीज बोल रहा है, भेद की बातें बोल रहा है जो कोई समझ नहीं सकता। तो अगर जब हम अन्य भाषा में प्रार्थना कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं? हम भेद की बातें बोल रहे हैं, प्रभु के आगमन की बातें बोल रहे हैं। हमें नहीं मालूम हम क्या बोल रहे हैं, लेकिन याद रखें पवित्र आत्मा के अनुवाद का वरदान भी है जो परमेश्वर ने अपनी कलीसिया को दिया है।
तो हो सकता है जो भेद की बातें बोल रहे हैं, हो सकता है किसी व्यक्ति के लिए, या आप कहीं कमरे में चाहे अकेले प्रार्थना कर रहे हैं अनन्य भाषा में और आप भेद की बातें बोल रहे हैं और एकदम से हो सकता है परमेश्वर आपके अंदर ये ख्याल डालना शुरू कर दे उसके बाद किसी एक खास व्यक्ति के लिए, तो आप ये समझ आएंगे आत्मा में, अगर आप आत्मा को समझने वाले व्यक्ति हैं, सिर्फ वचन को नहीं लेकिन आत्मा की बात को भी समझने वाले व्यक्ति हैं। तो बहुत सारे लोग सिर्फ वचन को सम, समझते हैं लेकिन आत्मा की आवाज को नहीं समझ पाते। मैं तो बेशक वचन को समझना बहुत महत्वपूर्ण है, वो सबसे आगे है। परमेश्वर ने बाइबल में लिखा है अपने वचन को अपने से ऊंचा ठहराया है, लेकिन आत्मा की आवाज को भी सुनना है। बाइबल में हम पढ़ते हैं प्रेरितों के कार्य में प्रभु के चेले कई बार प्रार्थना में बैठते थे और आत्मा की आवाज को सुनते थे और पवित्र आत्मा ने उनसे कहा पौलुस और बरनबा को मेरे लिए अलग ठहरा दो। तो वो अक्सर परमेश्वर के आत्मा की आवाज सुनते थे, सिर्फ वचन को ही नहीं सुनते थे, सिर्फ वचन को ही नहीं पढ़ते थे, परमेश्वर के आत्मा की आवाज सुनते थे। तो हमें ये सीखना बहुत जरूरी है हमारे जीवन में डिवाइन डायरेक्शन पाने के लिए। तो जब अनन्य भाषा में बातें करते हैं कोई नहीं समझता, परमेश्वर समझते हैं, लेकिन याद रखें अनुवाद का एक वरदान है। हो सकता है वो भेद परमेश्वर आपके जीवन में प्रकट करना शुरू हो जाए। इतना ही नहीं, जब आप अनन्य भाषा में प्रार्थना करेंगे आप देखेंगे जब आप बाइबल पढ़ रहे हैं बाइबल खुलनी शुरू हो जाएगी। बाइबल के वचनों में जो भेद छुपे हुए हैं, गहरी बातें छुपी हुई हैं आत्मा में, बाइबल की बहुत सारी बातें जो हैं वो आप दिमाग से नहीं समझ पा रहे सकते कि ये आयत क्या बोल रही है। बहुत सारे लोग दिमाग से समझने की कोशिश करते हैं, उसको सिर्फ आत्मा में ही समझा जाता है। जब परमेश्वर आत्मिक बातें खोल देते हैं तो हमारी समझ में आ जाता है ये वचन क्या बोल रहा है। सो भेद की बातें आत्मा में होकर बोलते हैं। सो प्रभु ये मिस्ट्रीज को, डिवाइन Ministries को अनुवाद के द्वारा या आपको निजी अनुवाद देकर, जरूरी नहीं किसी और ने आकर अनुवाद करना है, निजी अनुवाद के द्वारा परमेश्वर उन बातों को हमारी जिंदगी के आगे खोलना चाहते हैं। छठी बात की ओर आगे बढ़ेंगे और ये जो पॉइंट था इसको और बेहतरी से मैं अगले पॉइंट के साथ जब जोड़ूंगा, जो कि छठे के बाद वाला पॉइंट होगा, उसमें मैं आपको इसके बारे में समझा दूंगा। लेकिन यहां पर पढ़ते हैं छठी बात जो यशायाह अट्ठाईसवां अध्याय ग्यारह और बारह आयत। आए हम स्क्रीन पर देखें जैसे आप देख रहे हैं, यशायाह अट्ठाईसवां अध्याय ग्यारह और बारह आयत। वह तो इन लोगों से परदेशी होठों और विदेशी भाषा बोलने वालों के द्वारा बातें करेगा। परदेशी होठों और विदेशी भाषा, जिनसे उसने कहा विश्राम इसी से मिलेगा, इसी के द्वारा थके हुए को विश्राम दो, और उन्होंने सुनना ना चाहा। जब हम इंग्लिश बाइबल में पढ़ते हैं, जैसे इस समय आप इंग्लिश बाइबल देख रहे हैं, Isaiah chapter 28 verse 11, King James version में वर्जन में देखेंगे आइजाया चैप्टर 28 वर्स 11, यहां लिखा है फॉर विद स्टैमरिंग लिप्स। देखिए जब हिंदी बाइबल पढ़ते हैं वहां पर लिख दिया परदेसी होठों, जब हम किंग जेम्स वर्जन में पढ़ते हैं वहां लिख रहा है स्टैमर, स्टैमरिंग लिप्स, कप कपाते हुए होंठ, जैसे कोई रुक रुक के रुक रुक के शब्द बोल रहा है। और जब हम इसके बारे में डिक्शनरी में पढ़ते हैं तो डिक्शनरी में जो वर्ड इसके लिए इस्तेमाल किया गया है स्टैमरिंग के लिए वो ये है से समथिंग विद डिफिकल्टी, और आगे लिखा है repeating the initial letters of words and with sudden involuntary pauses. So आप क्या कर रहे हैं, सो इस, इसका डिक्शनरी में मतलब लिखा है कि कोई शब्द हैं जो बार बार वही शब्द बार बार दोहराए जा रहे जा रहे हैं रुक रुक कर। सो, यहां पर जो इंग्लिश जो रियल कंटेक्स्ट है, जो इब्रानी भाषा में लिया गया है वह स्टैमरिंग, कंप कपाते हुए होठ। लेकिन जब हिंदी बाइबल में लिखा गया, क्योंकि जो अनुवाद कर रहे थे वो उस बात को आ, समझ नहीं पाए इसका क्या अनुवाद लिखे, तो उन्होंने यहां पर लिख दिया आ, परदेसी होंठ लिख दिया, जबकि ये स्टैमरिंग लिप्स, कप कपाते हुए होठ, जैसे कोई शब्द बड़ी तेजी से बोला जा रहा है, रुक रुक कर बोला जा रहा है, रिखा रहा बाबा बाखा सारा बातिया। सो ये है स्टैमरिंग लिप्स, जहां पर वो आ, अर्थ आया। इसीलिए बहुत सारे लोग अनन्य भाषा को लेकर कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि सिर्फ सिर्फ हमने हिंदी बाइबल में पढ़ा और हिंदी बाइबल को अनुवाद करने वाले इसका अनुवाद अच्छी रीति से या क्लैरिटी के साथ नहीं कर पा रहे, जिस कारण से आ, मसीह की देह में इस विषय को लेकर बहुत कंफ्यूजन आ गया। तो कंप कपाते हुए होठ, यहां पर जो इसका सही ट्रांसलेशन होना चाहिए था, with stammering lips and another tongue, यानी कि और कोई जुबान में, अनजानी जुबान में, अनदर टंग जो कि मनुष्य नहीं समझ सकता, will he speak to his people. So यहां पर क्या लिखा है, यहां पर दो एंगल से इस वचन को देखा जा सकता। पहला तो यह है जो अगली आयत में लिखा है कि प्रभु ने कहा है थके हुए लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। तो इसको हम बुद्धि से भी समझ सकते हैं, बुद्धि वाली बात भी समझ सकते हैं कि कोई बुद्धि के साथ आ, किसी को बोला जा रहा है, लेकिन स्टैमरिंग स्टैमरिंग लिप्स भी बोला गया है। तो इसका अर्थ क्या है, आए हम इसका अर्थ देखें। पहला कुरिन्थियों चौदह अध्याय सत्ताईसवीं आयत, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यदि अन्य भाषा में बातें करनी हो तो दो दो या बहुत हो तो तीन जन बारी बारी बोले और एक व्यक्ति उनका अनुवाद करे। तो यहां पर अनुवाद की बात की कि दो दो लोग या तीन तीन लोग बोले और अब एक अनुवाद करने वाला आएगा और बताएगा परमेश्वर का आत्मा कलीसिया से क्या बोलता है। तो जब परमेश्वर के आत्मा की आवाज सुनाई देती है उससे क्या मिलता है? रेस्ट मिलता है, विश्राम मिलता है, जिसके बारे में हमने यशायाह अट्ठाईस का बारह आयत में पढ़ा। एक बार फिर से स्क्रीन पर देखेंगे, जिनसे उसने कहा विश्राम इसी से मिलेगा, इसी के द्वारा थके हुए को विश्राम दो, परंतु उन्होंने सुनना ना चाहा। यानी कि अब अनन्य भाषा में बातें बोला गया जिसका अनुवाद किसी एक व्यक्ति ने किया और लोगों के ऊपर विश्राम की बातें बोली जा रही है, लेकिन कुछ लोगों ने इस विश्राम को कबूल नहीं किया। तो परमेश्वर अपना संदेश देते हैं अनन्य भाषा के द्वारा, जिसके बारे में मैंने पिछले सीरीज में आपको बताया था, 5 टाइप्स ऑफ Tongues. सो अगर आपने उस वचन को नहीं सुना, 5 प्रकार की अन्य भाषा के बारे में बाइबल में लिखा है, तो कृपया उस विषय को जरूर सुन लीजिए। और यहां पर लिखा है वे क्या कर रहा है इसके द्वारा, विश्राम की बातें, मेरे लोगों को विश्राम दो। तो बेशक उसका अनुवाद मिलता है, जब अनुवाद मिलता है, भविष्यवाणी हमेशा हमारी उन्नति के लिए होती है, हमें नाश करने के लिए नहीं होती, हमें बर्बाद करने के लिए नहीं होती, हमें उत्साह करने के लिए होती है, एडिफाई करने के लिए, करेक्शन देने के लिए, हमें हमें डिवाइन लीडिंग हमारे जीवन में देने के लिए, इसके लिए भविष्यवाणी होता है। तो बेशक इसका अनुवाद भी हो सकता है, लेकिन अनन्य भाषा के द्वारा जब हम बातें करते हैं, हम समझ पाए या ना समझ पाए, अनुवाद कर पाए या ना कर पाए, लेकिन इसके द्वारा क्या हो रहा है, हमारे सोल को रेस्ट मिल रहा है, हमारे मन को विश्राम मिला है, मिल रहा है, हम रेस्ट प्लेस में आ रहे हैं। और याद रखें, जब हम अनन्य भाषा में प्रार्थना करते हैं, हमारा बुद्धि काम नहीं देता, बाइबल में लिखा है, हमारा बुद्धि काम नहीं, वो कहाँ है, वो विश्राम में है। तो अनन्य भाषा में प्रार्थना करने से क्या है, हम नई ताजगी पाते हैं, नया विश्राम पाते हैं। मुझे याद है कई बार कई बार ऐसी मीटिंग्स में मैं बहुत मीटिंग्स में प्रचार करने गया, मैं बहुत थक गया, एक के बाद एक मीटिंग, एक के बाद एक मीटिंग, लेकिन आ, मैं क्या करता रहा, मैं अनन्य भाषा में प्रार्थना करता रहा। मुझे याद है एक बार मैं यूएई में था, मिडिल ईस्ट में था, तो मुझे वहाँ पर प्रीचिंग करना था और मेरा प्रीचिंग जो अबू धाबी, दुबई और जबल अली इन इलाकों में था, एक ही दिन में, फ्राइडे का दिन था क्योंकि वही दिन छुट्टी का होता है, और मुझे 4 या 5 मीटिंग करनी थी। तो पहला मीटिंग मैंने जबल अली में किया, दूसरा मीटिंग मैंने अबू धाबी में किया, तीसरा मीटिंग मैंने जबल अली में किया, मैं उसके बाद फिर अबू धाबी गया, और फिर उसके बाद रात को मेरा मीटिंग जो लेट थोड़ा मीटिंग था वो दुबई एरिया में एक एक एरिया में था। तो 5 मीटिंग था और मैं थक चुका था, और गाड़ी ड्राइवर को भी गाड़ी बड़ी तेज़ी से चलानी पड़ती थी। वहाँ गाड़ी वैसे ही तेज़ चल पड़ती है क्योंकि सड़कें अक्सर खाली होती हैं और बहुत चौड़ी होती है, लेकिन 5 मीटिंग मुझे एक दिन में करना पड़ा। और मुझे याद है रास्ते पर मैं अनन्य भाषा में प्रार्थना की और पांचों मीटिंग में बहुत ब्रेक थ्रू था। बेशक मेरी जिस्मानी थकावट भी दूर हो जाती थी, मैं देखता था क्योंकि उससे कुछ दिन पहले भी मैं मीटिंग चला रहा था, लेकिन एक आत्मा में एक रिफ्रेशमेंट, एक ताजगी और फ्रेश वर्ड, यहां तक कि मैं कोई वचन भी तैयार नहीं कर रहा था अगले क्या बोलना है क्या नहीं, लेकिन मैं अनन्य भाषा में प्रार्थना कर रहा था। और जैसे ही मैं स्टेज पर जाता था मुझे मालूम था मुझे क्या बोलना है, परमेश्वर का आत्मा मेरे द्वारा क्या बुलाना चाहता है। तो अनन्य भाषा में प्रार्थना करने से रिफ्रेशिंग मिलता है, रेस्ट मिलता है, नया ताजगी मिलता है। अगले अगले फायदे की ओर बढ़ेंगे।
सातवीं बात जिसके बारे में लिखा है एफिसियन उसका छठा अध्याय, एफिसियो उसका छठा अध्याय अठारह आयत जो आप पहले ही स्क्रीन पर देख रहे हैं। और यहां लिखा है हर समय और हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना और विनती करते रहो। एक बार फिर से पढ़ रहा हूं, हर समय और हर प्रकार से, हर प्रकार से, हर प्रकार से। क्या आप कह सकते हो मेरे पीछे जैसे स्क्रीन पर देख रहे हो, हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना और विनती करते रहो और इसीलिए जागते रहो कि सब पवित्र लोगों के लिए लगातार विनती किया करो। तो पवित्र लोगों के लिए विनती किया करो। क्या विनती करे पवित्र लोगों के लिए? हाँ प्रभु उनको संभाल कर रखे, बचा कर रखे, ऐसा करे वैसा करे, लेकिन उसके बावजूद और भी बहुत सारी बातें हो सकती है जिसके लिए हमें प्रार्थना करने की जरूरत है, लेकिन हमें मालूम नहीं है। तो मैं चाहता हूं इस बात की ओर ध्यान जो हमें देना है, आत्मा हर प्रकार से। तो बुद्धि के साथ भी पौलुस क्या कहता है पहला कुरिन्थियों चौदह का पंद्रह में, सो क्या करना चाहिए? मैं आत्मा से भी प्रार्थना करूंगा, चौदह का पंद्रह जैसे स्क्रीन देख रहे हैं आप, और बुद्धि से भी प्रार्थना करूंगा। तो हर प्रकार से, हर समय और हर प्रकार से आत्मा से भी प्रार्थना करना है और बुद्धि से भी, जिसमें हमारी बुद्धि इस्तेमाल हो रही है, हमारी समझ, हमारी इंटेलिजेंस, हमारा इंटेलेक्ट, हमारी नॉलेज, हमें मालूम है क्या प्रार्थना करना चाहिए, हमें हालात मालूम है, तो मैं उसके मुताबिक भी प्रार्थना करूंगा, लेकिन मैं आत्मा में भी प्रार्थना करूंगा, आत्मा से भी, यानी कि अनजानी अनन्य भाषा में भी प्रार्थना करूंगा। रोमियो आठ का छब्बीस देखेंगे, यहां क्या लिखा है, इसी रीति से आत्मा भी हमारी दुर्बलता में सहायता करता है, क्योंकि हम नहीं जानते कि प्रार्थना किस रीति से करना चाहिए। हम नहीं जानते प्रार्थना किस रीति से करना चाहिए, हम नहीं जानते प्रार्थना किस रीति से करना चाहिए, परंतु आत्मा आप ही, आत्मा आप ही, आत्मा आप ही ऐसी आहें भर भर कर जो बयान से परे हैं, जो कोई समझ नहीं सकता, हमारे लिए विनती करता है। हालेलुया। परमेश्वर के पवित्र लोगों के लिए विनती करता है, जिसके बारे में बाइबल में हमने अभी पढ़ा है इफिसियों छह का अठारह में, हर समय हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना करते रहो। और क्या लिखा है, और सब पवित्र लोगों के लिए लगातार विनती करते रहो। तो हमें समझ से भी पवित्र लोगों के लिए प्रार्थना करेंगे और अनन्य भाषा में भी जब हम प्रार्थना कर रहे हैं तो हम पवित्र लोगों के लिए भी, बचाए हुए लोगों के लिए भी, छुटकारा पाए हुए लोगों के लिए भी, जो परमेश्वर की सेवकाई करते हैं उन लोगों के लिए भी हम लोग प्रार्थना कर रहे हैं। हो सकता है हमें उसका अनुवाद मिल जाए और हो सकता है हमें उसका अनुवाद मालूम ना हो, उसका मतलब, उसका अर्थ हो सकता है हमें मालूम हो, हो सकता है उसका अर्थ हमें मालूम ना हो। और अब हम आठवीं बात की ओर आगे बढ़ेंगे और आठवीं बात है अनन्य भाषा में प्रार्थना करने से दर्शन में एक यूनिटी आता है, जिसके बारे में हम देखेंगे। उत्पत्ति की किताब ग्यारहवां अध्याय को मैं एक उदाहरण के तौर पर इस्तेमाल कर रहा हूँ, उदाहरण के तौर पर। सो कृपया थियोलॉजिकली समझने की कोशिश ना करें, लेकिन मैं एक उदाहरण ले रहा हूँ। सो ये मत कहें कि इसका अर्थ कुछ और बनता है, आप कुछ और बता रहे हो। मैं उदाहरण बता रहा हूँ ताकि आप समझ सको मैं आ, आ, आपसे क्या कहना चाहता हूँ। उत्पत्ति किताब ग्यारहवां अध्याय पहली आयत, सारी पृथ्वी पर एक ही भाषा और एक ही बोली थी। एक ही भाषा और एक ही बोली थी सारी सारी पृथ्वी पर। और ग्यारह का छह में लिखा है, यहोवा ने कहा मैं क्या देखता हूं, ये सब एक ही दल के हैं और भाषा भी उन सब की एक ही है, और उन्होंने ऐसा ही काम करना आरंभ भी किया है, और अब जितना वह करने का यत्न करेंगे उनमें से कुछ उनके लिए अनहोना ना होगा। जो कुछ भी वो करना चाहेंगे, तो वो क्या करना चाहते थे, वो बड़ा गुम्मट बनाना चाहते थे जो आकाश को छुए। तो अब उनकी भाषा एक थी, वो दल एक था, उनका दर्शन एक था, उनका मकसद एक था, उनकी भाषा एक थी। और यहां पर परमेश्वर ने मनुष्य की भाषा में गड़बड़ी डाल दिया और बाइबल में लिखा है मनुष्य पूरी पृथ्वी पर इस कारण से फैल गया, जो कि परमेश्वर की इच्छा थी कि फूलो फलो और पृथ्वी में भर जाओ, लेकिन मनुष्य एक ही जगह था। तो यहां पर गड़बड़ी आ गई और यहां पर मनुष्य अपना नाम बनाने के लिए एक ऊंची गुम्मट को बनाना चाहते थे और परमेश्वर इस बात का गवाही देते हैं इनकी एक ही भाषा है। तो हम जानते हैं इस दुनिया में बहुत सारी भाषाएं हैं जो मनुष्य बोलता है, लेकिन एक ही चीज जो हमें एक करती है, एक करती है, वो है परमेश्वर का आत्मा। जब परमेश्वर का आत्मा हमारे अंदर आ जाता है, हम नई सृष्टि बन जाते हैं, हमें एक नई पहचान मिल जाती है, हम परमेश्वर के पुत्र बन जाते हैं, हम स्वर्ग के नागरिक बन जाते हैं, हम स्वर्ग के नागरिक। सो एक ही हमारा देश है, एक ही हमारी पहचान है, हमारा मकसद एक है, परमेश्वर के काम को महिमा देना। और हमारी भाषा भी क्या है, अब अनन्य भाषा हमें मिल गया है ताकि हम अनन्य भाषा में प्रार्थना करें। क्योंकि याद रखें, जैसे मैंने पहले भी बताया, अनन्य भाषा में प्रार्थना करते भेद की बातें बोलते हैं और परमेश्वर का आत्मा क्या करता है, हमें अनुवाद देता है। अनुवाद अलग अलग रीति से होता है। पहली बात, हो सकता है हमारे माइंड में समझ आ जाए कि ये मैंने क्या प्रार्थना किया। दूसरा है, हमारे माइंड के अंदर एक एक थॉट थ्रो हो जाता है। परमेश्वर एक विचार को हमारे माइंड में, हमारे मन में डाल देते हैं अनन्य भाषा में प्रार्थना करने के द्वारा कि हमें क्या करना है। आज हम देखते हैं कई बार बहुत सारे लोग विश्वासी लोग होते हैं, दल तो एक ही है, है तो प्रभु के लोग, लेकिन बहुत सारी बातों पर उनकी सहमति नहीं बनती। कोई कहता है ये करो, दूसरा कहता है कुछ और करो, तीसरा कहता है कुछ और करो। लेकिन जब हम अनन्य भाषा में प्रार्थना करेंगे, क्या करेंगे, हमारे अंदर एक ही विचार आएगा, एक ही सोच आएगी, एक ही याचना आएगी। जब हम एक जेन्युइन बिलीवर हैं और हम परमेश्वर की इच्छा को पूरा होते हुए देखना चाह रहे हैं, तो जब हम अनन्य भाषा में प्रार्थना करेंगे क्या होगा, हमारा एक ही मकसद बन जाएगा, एक ही भाषा बन जाएगी, एक ही बात बन जाएगी। मैं कई बार हमारे लीडर्स के बीच में, जो हमारे हाउस ऑफ वर्शिप कलीसिया के अगुए हैं, अलग अलग जिम्मेवारियों को संभालते हैं, कई बार लीडर्स मीटिंग में हम इकट्ठे बैठे, हमने प्रेयर किया, हमने वर्शिप किया, हम लोगों ने अनन्य भाषा में प्रार्थना भी किया, और उसके बाद जब प्लानिंग की बातें आई या दर्शन की बातें आई तो बहुत सारे लोगों को सेम चीजें दिखाई देना शुरू हो गया।
तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि हमें आत्मा में ये देखा, हमने आत्मा में वैसा देखा, और जब हमने इन सारी बातों को मिलाया हमने देखा सब एक ही बात बोल रहे थे। क्यों? क्योंकि अनजानी भाषा में जब हम प्रार्थना कर रहे हैं, हम परमेश्वर की सिद्ध इच्छा की घोषणा कर रहे हैं, और परमेश्वर क्या करते हैं, हमें उसका अनुवाद भी बता देते हैं, हमें उसका अर्थ भी समझा देते हैं, ताकि हम सबकी विजन में एक ही यूनिटी बनी रहे, हम एक ही दल बने रहे और एक ही कार्य करेंगे। प्रभु ने अपने मुंह से सबूत दिया है, अब एक ही दल में है, एक ही इनका दर्शन है, एक ही इनकी भाषा है। अब जो कुछ भी ये करना चाहेंगे इनके लिए कुछ भी असंभव नहीं होगा। देखो, इब्लीस शैतान हमेशा तोड़ने आता है। कई बार डॉक्ट्रिनल इश्यूज के कारण लोग टूट जाते हैं, कलीसिया एक दूसरे से अलग हो जाती है। कई बार कलीसियाओं के अंदर ऐसे लोग होते हैं जो एक दूसरे के साथ सहमत नहीं होते। तो इब्लीस शैतान हमेशा एक तोड़ डालने की कोशिश करता है, बिल्कुल वैसे जैसे केन और हाबिल के बीच में तोड़ ले आया, उनके रिश्तों में तोड़ ले आया और एक भाई ने दूसरे भाई का कत्ल कर दिया। बिल्कुल वैसे जैसे आदम और हवा के संबंध के जो परमेश्वर के साथ था उसको उसने तोड़ा। तो हमेशा वो तोड़ने वाला है, वो जोड़ने वाला नहीं है। लेकिन जब हम अन्य भाषा में प्रार्थना करें, क्या है, हम सेम बातें करेंगे, हमारा मकसद, हमारा दर्शन, हमारी सारी बातें एक ही हो जाएगी। और बाइबल में लिखा है ये सब एक ही दल के हैं, एक ही भाषा है, एक ही मकसद है, एक ही काम करने को इन्होंने ठाना है, इसलिए हम जो कुछ भी करना चाहेंगे, इसलिए अब ये लोग जो कुछ भी करना चाहेंगे, कुछ भी इनके लिए अनहोना ना होगा। नौवीं बात में आगे बढ़ेंगे, अनन्य भाषा के फायदों के बारे में हम सीख रहे हैं। आ, तो नौवां फायदा क्या है, ये कुंजी है आत्मिक वरदानों में चलने के लिए। अगर आप, आप बाकी परमेश्वर के आत्मिक वरदानों में चलना चाहते हैं, खासकर गिफ्ट ऑफ अटरेंस यानी कि प्रोफेसी, भविष्यवाणी, गिफ्ट ऑफ विजडम यानी कि आ, पुरानी बातें। एक तो विजडम वो है जो वचन से हमें मिलता है, एक विजडम क्या है, पिछली घटी हुई घटनाओं को बता देना, या या नॉलेज, गिफ्ट ऑफ नॉलेज वो क्या है, आज अगर एक व्यक्ति के जीवन में क्या हो रहा है, वो कैसे हालातों से गुजर रहा है, वो बता पाना, गिफ्ट ऑफ अटरेंस बोलते हैं। ये सब अन्य भाषा में प्रार्थना करने से ये बड़ी बढ़िया रीति से रिलीज होते हैं हमारे मुंह के द्वारा, हमारे होठों के द्वारा इंटरप्रिटेशन मिल जाता है, हमें अनुवाद मिल जाता है, परमेश्वर का आत्मा हमें दिखा देता है वो हमें क्या कहना चाहता है। तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं पहला कुरिन्थियों चौदह अध्याय चौथी आयत में, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो अन्य भाषा में बातें करता है वे अपनी ही उन्नति करता है, जो भविष्यवाणी करता है वे कलीसिया की उन्नति करता है। तो जब तक हमारी खुद की उन्नति नहीं हुई, हम कलीसिया की उन्नति कैसे करेंगे? तो जब आपने अनजानी भाषा में, अनन्य भाषा में प्रार्थना की, आप उन्नत हो गए, अब आप दूसरों की भी मदद कर सकते हैं। तो अगर आप खुद कमजोर हैं, आप दूसरों की हेल्प कैसे करोगे? तो जब हमने अनन्य भाषा में प्रार्थना करके अपनी खुद की उन्नति कर लिया, अब हम कलीसिया की उन्नति करने के लिए भी तैयार हैं, खासकर भविष्यवाणी के वरदान के द्वारा। तेरह आयत भी पढ़ेंगे, पहला कुरिन्थियों चौदह अध्याय तेरह आयत, इस कारण जो अन्य भाषा बोले वह प्रार्थना करे। First Corinthian chapter 14 verse 13, इस कारण जो अन्य भाषा बोले वह प्रार्थना करे कि उसका अनुवाद भी कर सके। प्रभु मैंने अन्य भाषा बोला और मेरी प्रार्थना है मुझे इसका अनुवाद भी दो।
तो हर बार नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ, खासकर जब कलीसिया के लिए संदेश है, आपके लिए संदेश है, हाँ, परमेश्वर आपको अनुवाद देंगे। तो प्रार्थना करो कि प्रभु जब भी जरूरत पड़ती है मुझे इसका अनुवाद चाहिए। तो आप अगर अन्य भाषा में प्रार्थना करते हो, आप आज अनु, अनुवाद करने के लिए प्रार्थना करो, प्रभु मुझे समझाओ ये जो मैंने बोला है इसका क्या अर्थ है, चाहे मेरे दिमाग में डालो, चाहे मेरे विचारों में डाल दो, चाहे मेरे कानों में बोल दो, चाहे मुझे एक दर्शन दिखा दो, परमेश्वर आपको उसका अनुवाद देंगे। बहुत बार बहुत सारे लोग जो अन्य भाषा में प्रार्थना करते हैं, जब आपको विजन दिखता है, हो सकता है रात को ड्रीम आता हो, तो आप समझ नहीं पाते ये ये रिजल्ट है क्योंकि आपने अनजानी भाषा में भी प्रार्थना किया था। तो ड्रीम डायरेक्टली भी आ सकता है बिना अनजानी भाषा में बोलने से, लेकिन अनजानी भाषा में बोलने से भी और कितना बढ़कर हमें ड्रीम या विजन या हम परमेश्वर की आवाज को ना सुन पाएंगे। तो आप और आवाज के प्रभु की सुनेंगे तो परमेश्वर आपको अनुवाद देते। बहुत बार हम समझ नहीं पाते, लेकिन प्रार्थना करो, जब आप अन्य भाषा में प्रार्थना कर रहे हो प्रभु आपको अनुवाद दे, खासकर जब आप कलीसिया में हो, जब आप लोगों के बीच में हो और आप उनको कोई संदेश देना चाहते हो, आप अन्य भाषा में एक तो अपनी उन्नति के लिए प्रार्थना करते हो, लेकिन अगर आप आ, उनके आ, उनको एक संदेश देना चाहते हो, अन्य भाषा में प्रार्थना कर रहे हो, अनुवाद कर, प्रार्थना करो कि आपको अनुवाद मिले, आपको उसका अर्थ मालूम पड़ जाए, ताकि आप कलीसिया की तरक्की का, उसकी उन्नति का कारण बन सके। इसलिए इस कारण जो अन्य भाषा बोले वह प्रार्थना करे कि उसका अनुवाद भी कर सके। दसवीं बात जो हम प्रभु के वचन में देखते हैं, मैं जल्दी से आगे बढ़ूंगा। पहला कुरिन्थियों चौदह अध्याय और पंद्रह आयत में क्या लिखा है? सो क्या करना चाहिए? मैं आत्मा से भी प्रार्थना करूंगा और बुद्धि से भी प्रार्थना करूंगा। मैं आत्मा से गाऊंगा और बुद्धि से भी गाऊंगा। आत्मा से गाऊंगा, बुद्धि से गाऊंगा। जो वर्शिप है ये एक मोस्ट इंटीमेट तरीका है परमेश्वर के बहुत करीब जुड़ने का। सो अगर परमेश्वर के बहुत गहराई से इंटीमेट होना है तो वो वर्शिप है। बाइबल में पढ़ते हैं सुलेमान ने जो मंदिर बनाया था, जब वर्शिप होता था, जब प्रस्तिश होता था, जब परमेश्वर की आराधना होती थी, पूर्णी अपने घुटनों पर आ जाते थे, गिर जाते थे, झुक जाते थे। बाइबल में भी लिखा है उन पूर्णियों के बारे में जो प्रकाशित वाक्य में लिखा है, जब प्रभु को महिमा दिया जा रहा है, हालेलुया बोला जा रहा है, परमेश्वर को ग्लोरी दी जा रही है, मेमने के बारे में गाया जा रहा है, तो हम देखते हैं कैसे आ, जो पूर्णीय हैं वो अपने कदमों पर झुक जाते हैं, वो अपने मुकुट को उतार लेते हैं। तो वर्शिप एक सबसे इंटीमेट तरीका है परमेश्वर के साथ जुड़ने का। तो पौलुस कहता है मैं बुद्धि से भी प्रार्थना करूंगा, मैं आत्मा से भी प्रार्थना करूंगा, मैं बुद्धि से भी गाऊंगा और मैं आत्मा से भी गाऊंगा। आत्मा से भी गाया जा सकता है, अनन्य भाषा में भी आप गा सकते हैं। स्पिरिट को फ्लो करने दे अपने द्वारा, और आप देखेंगे आप एक बड़ी गहरी इंटीमेसी आप परमेश्वर के साथ आ, महसूस करेंगे। कई बार ऐसी सभाओं में जब मैं आराधना किया, या निजी प्रार्थना में, या आ, सभाओं में भी जब मैं आराधना कर रहा हूं बुद्धि के साथ, तो कई बार अनन्य भाषा के शब्द मैंने गाना शुरू कर दिए।
मैंने अनजानी भाषा में गाना शुरू कर दिया और इतना इंटीमेट था कि जब तक एक व्यक्ति इसको खुद एक्सपीरियंस नहीं कर लेता वो इसकी सामर्थ्य को समझ नहीं पाएगा। सो मेरी प्रार्थना, जब आप प्रभु की आराधना करते हो, आप प्रार्थना करते हो, बुद्धि से भी प्रार्थना करो और अनजानी भाषा में भी प्रार्थना करो। जब आप आराधना करते हो, बुद्धि से भी आराधना करो और अनजानी भाषा में भी आराधना करो। इसके सामर्थ्य को निश्चय आप जीवन में अनुभव करने पाओगे। रिखा राबा सेखे। आए हम थोड़ी देर अन्य भाषा में प्रार्थना करें। क्या आप मेरे साथ मिलकर प्रार्थना कर सकते हो? रिया रहा थो रहा बा सिखिया रहा थिया रहा थेरे या नमा थिया रहा सो खो रहा थिया रहा थिया रा रा बा रा रा बा सिखे। हालेलुया। रेखा नमा थिया रहा सो खो। ओ थैंक यू जीसस। पिता मेरी प्रार्थना है जितने भी लोग इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, होने दे, इनको स्पर्श करें, इनको छुएं यीशु मसीह के नाम से। अनन्य भाषा, अनजानी भाषा में ये भी बोलना शुरू हो जाएं, प्रार्थना करना शुरू हो जाएं, आराधना के गीत गाना शुरू हो जाएं। आपका धन्यवाद यीशु मसीह के नाम में, आमीन। आखिरी जो ग्यारहवीं बात मैं आपके साथ करना चाहता हूं, और भी बहुत सारे लाभ हैं लेकिन मैं हर बात बता नहीं सकता। आप यूट्यूब चैनल में जा सकते हैं, बहुत सारी टंग्स के ऊपर Vikram Shahi टंग्स या रितु शाही टंग्स करके अगर आप टाइप करेंगे तो हमारी सारी शिक्षाएं जो हमने अनन्य भाषा के ऊपर दी गई हैं, सवालों के जवाब भी दिए गए हैं, वो सब भी आपको मिल जाएंगे। तो ये बहुत महत्वपूर्ण विषय है जिसको हम बहुत सीरियसली लेते हैं, क्योंकि हर कोई अनन्य भाषा में प्रार्थना नहीं करता और प्रभु की इच्छा है कि हर कोई आत्मा से भर जाए और आत्मा में होकर प्रार्थना करे। ग्यारहवीं और आखिरी बात जो आज मैं करूंगा, इसके द्वारा चंगाई मिलता है, Ministers healing to the body. आ, इसके बारे में लिखा है रोमियो आठ का ग्यारह में, यदि उसी का आत्मा जिसने यीशु को मरे हुओं में से जिलाया तुम में बसा हुआ है, उसी का आत्मा। किसका आत्मा हमारे अंदर बसा है? अगर आपने यीशु मसीह को अपना मुक्तिदाता प्रभु करके कबूल किया है, आपने विश्वास किया, वो आपके लिए मरे, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, आपने नया जन्म पा लिया, पवित्र आत्मा अब आपके अंदर आ गया है। ये कौन सा आत्मा है? ये वही आत्मा है जिसने यीशु को मुर्दों में से जिलाया। जब यीशु मसीह मर गए, उनका खून का एक एक कतरा बह गया, उनका उनका उनकी पीठ छलनी छलनी हो गई, हाथों पर कीले, पांवों पर कीले, आ, सिर पर कांटों का ताज, बुरी तरह से लहूलुहान वो हो गए और उनको दफना दिया गया। तीन दिन, तीसरे दिन बाइबल में लिखा है वो मुर्दों में से जी उठे। किसने जिलाया उनको इस इतनी बुरी दशा में से? किसने रिस्टोर किया उस बॉडी को? किसने चंगाई दिया? बाइबल में लिखा है पवित्र आत्मा के द्वारा। सो क्या लिखा है? यदि उसी का आत्मा जिसने यीशु को मरे हुए में से जिलाया, तो ये मुर्दों को जलाने वाला आत्मा है, तुम में बसा हुआ है। तो हमारे अंदर कौन बसा हुआ है? वही जो मुर्दों में जान डाल देता है, तो जिसने मसीह को मरे हुए में से जिलाया वह तुम्हारी मरणहार देहों को भी अपने आत्मा के द्वारा जो तुम्हें बसा हुआ है जिलाएगा। इसका अर्थ क्या है? जो मरणहार देहें हैं, जो कमजोर पड़ जाती हैं, दर्द आ जाता है, तकलीफ आ जाती है, बीमारी आ जाती है, रोग आ जाता है, तो यही आत्मा जिसने यीशु को मुर्दों में से जिलाया, यही आत्मा आपके जिस्म में आपके रोगों से आपको आज़ाद करेगा। यीशु मसीह के नाम से होने दो प्रभु, आपका आत्मा जो आपके लोगों के जीवन में मौजूद है, खासकर वो जिन्होंने आपको कबूल किया है, यीशु मसीह के नाम से इनकी मरणहार देहों में नई जान डाल दे। ये वही आत्मा है जिसने यीशु को मुर्दों में से तीसरे दिन जुला दिया। ये होने दे यही आत्मा इनके जिस्म के वो अंग, चाहे किडनी किडनी हो, चाहे वो हार्ट प्रॉब्लम हो, चाहे वो माइंड प्रॉब्लम हो, चाहे वो मांसपेशियों की तकलीफ हो, पेट का कोई भी रोग हो, घुटनों का दर्द हो, हड्डियों का दर्द हो, टांगों की तकलीफ हो, कंधों का दर्द हो, सर का दर्द हो, यीशु मसीह के नाम से इसी समय मैं चंगाई बोल देता हूं, होने दे आपका पवित्र आत्मा कार्य करे इनकी जिंदगियों के ऊपर, यीशु मसीह के नाम में, आमीन। तो यहां पर हमने पढ़ा ये वही आत्मा है जिसने यीशु को मुर्दों में से जिलाया। तो यही हमारी आ, मनहार आ, देहों में अपने आत्मा के द्वारा नई जान क्यों ना डालेगा, हमें क्यों ना जिलाएगा। तो हम हम जिंदा भी होंगे, बेशक हमारे लिए नया जीवन बोला गया है, लेकिन ये वही आत्मा है जो आज हमारी ज़िंदगी में कार्य कर रहा है। उन अंगों को खासकर नई जान दे सकता है, सामर्थ्य है जो अंग पुराने पड़ गए या कमज़ोर पड़ गए या जो एक्सपायर हो रहे हैं, जो अंग सही रीति से कार्य नहीं कर रहे, तो पवित्र आत्मा सामर्थ्य है। तो बाइबल में जैसे हमने पढ़ा पहला कुरिन्थियों उसका चौदह अध्याय चौथी आयत में, जो अनन्य भाषा में प्रार्थना करता है वो अपनी उन्नति करता है। तो आपकी सिर्फ स्पिरिचुअल उन्नति नहीं हो रही, फिजिकल उन्नति भी पवित्र आत्मा जब आप एडिफाइड हो गए आपको फिजिकल उन्नति भी मिलती है, जिसका उदाहरण बिल्कुल मेरे मैं जो आपके सामने पेश कर रहा हूँ। एक बार हमारी कलीसिया में एक बहन आती थी जिनको हार्ट की प्रॉब्लम थी। डॉक्टर ने कहा हार्ट में स्टंट्स डालने पड़ेंगे, आप बहुत बीमार हो। उनको सीएमसी हॉस्पिटल में एडमिट कर लिया गया। उनका बेटा अनन्य भाषा में बहुत प्रार्थना करता था। उसने अपनी मम्मी से कहा कहा मम्मी आप ऐसे करो, आप अन्य भाषा में प्रार्थना करना बंद मत करना, परमेश्वर कार्य करेंगे। तो जब भी उनको समय लगता था उन्होंने अनन्य भाषा में प्रार्थना करनी। और ऑपरेशन का दिन आया और उससे पहले जो फाइनल टेस्ट हो रहे थे ऑपरेशन से पहले, डॉक्टर रिपोर्ट देखकर हैरान हो गए, क्योंकि जो स्पेशलिस्ट था डॉक्टर ऑपरेट करने के लिए उसको भी बुला लिया गया था। वो हैरान हो गए, वो कहता है ये क्या हुआ, जो नर्व्स बंद पड़ी थी, जो हार्ट का सिस्टम बंद था, जो ब्लड की तरह से क्लियर हो चुका है। हालेलुया। किसने किया ये? यीशु मसीह ने किया। किसने किया ये? पवित्र आत्मा ने किया। अनन्य भाषा में प्रार्थना करने से अपना उन्नति किया और क्या हुआ? वो पवित्र आत्मा ने कार्य किया, वो पवित्र आत्मा में बलवंत हो गई और उनको चंगाई मिल गया। हालेलुया। एक वचन हम ध्यान देंगे और ये वचन है तीसरा यूहन्ना, उसके पहले अध्याय, एक ही अध्याय है वहाँ पर, थर्ड जॉन चैप्टर वन और उसकी वर्स टू देखेंगे। यहाँ क्या लिखा है, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हे प्रियो मेरी ये प्रार्थना है जैसे तू आत्मिक उन्नति कर रहा है, एक बार फिर से देखिए, गौर कीजिए, जैसे तू आत्मिक उन्नति कर रहा है, अगर मैं थोड़ा अपने शब्दों में इस्तेमाल करूं, जैसे जैसे तू आत्मिक उन्नति कर रहा है वैसे वैसे तू सब बातों में उन्नति करे और भला चंगा रहे। तो जैसे जैसे वैसे वैसे इंग्लिश ट्रांसलेशन के मुताबिक मैंने इस्तेमाल किया है, तो ये मत सोचिए मैं इसमें कुछ ऐड ऑन कर रहा हूं। जैसे जैसे तू आत्मिक उन्नति कर रहा है वैसे वैसे सब बातों में उन्नति करे। हालेलुया। अगर आप जिंदगी में उन्नति करना चाहते हैं, सब बातों में उन्नति करना चाहते हैं, तो आत्मिक उन्नति में बढ़े। पहले तुम परमेश्वर, उसके राज्य और धार्मिकता की खोज करो, बाकी सब चीजें तुम्हें मिल जाएंगी। जैसे जैसे आत्मिक उन्नति होगा, जैसे जैसे आत्मिक उन्नति होगा, वैसे वैसे आप सब बातों में उन्नति करेंगे। अपने कारोबार में, अपने व्यापार में, अपनी ज़िंदगी में, आपके परिवार की शांति में, आपके बच्चों के बीच में प्रेम, और ये सब चीज़ों को आप अपनी ज़िंदगी में अनुभव करना शुरू हो जाएंगे और आपको शैतान आसपास भी कहीं दिखाई नहीं देगा। क्योंकि क्या होगा, जैसे जैसे आप आत्मिक उन्नति करेंगे वैसे वैसे आप सब बातों में उन्नति करते चले जाएंगे। हालेलुया। कितना सामर्थ्य है। एक बार फिर स्क्रीन पर देखें। हे प्रिय, मेरी ये प्रार्थना है, जैसे जैसे तू आत्मिक उन्नति कर रहा है। तो याद रखें, जैसे जैसे मैंने रियल कंटेक्स्ट ट्रांसलेशंस के मुताबिक इस्तेमाल किया है, जैसे जैसे तू आत्मिक उन्नति कर रहा है वैसे वैसे तू सब बातों में उन्नति करे और भला चंगा रहे, भला चंगा रहे, भला चंगा रहे। इंग्लिश बाइबल में भी देखेंगे, आए हम स्क्रीन पर देखें इंग्लिश बाइबल में क्या लिखा है। Third John chapter one verse two, जैसे आप पहले स्क्रीन पर देख रहे हैं, किंग जेम्स वर्जन बाइबल में लिखा है, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, and be in health, and be in health, even as thy soul prospereth. और यहां पर लिखा है जैसे जैसे तू आत्मिक उन्नति कर रहा है वैसे तेरी सोल जैसे प्रॉस्पर कर रही है। सोल क्या है? माइंड, विल, इमोशंस, हमारे जज्बातों के। सो हिंदी बाइबल में आ, ये शब्द इस्तेमाल नहीं किए गए, ये ये शब्द चूक गए वो इसको वहां ट्रांसलेट करने से। तो सोल, तेरा मन, तेरे विचार, तेरे जज्बात। तो जब आत्मिक उन्नति होती है, आपकी विचारधारा, आपकी सोच, आपकी प्लानिंग, आपकी योजनाएं, आपका कार्य करने का तरीका प्रभु की लाइन में आ जाता है और आप फिर प्रॉस्पर होते हैं। क्योंकि परमेश्वर का कोई भी रास्ता गरीबी का या हार का रास्ता नहीं है, परमेश्वर का हर एक रास्ता प्रॉस्पेरिटी का है। तो जब आप आत्मिक उन्नति पाते हैं तो आपकी विचारधारा में, आपके सोल में, आपके जज्बातों में, आपके फैसलों में भी उन्नति होती है। और बाइबल में लिखा है इसके साथ साथ क्या होता है, हम चंगाई भी पाते हैं, हम अपने जिस्म में तंदुरुस्ती भी पाते हैं। यहां पर लिखा है गुड हेल्थ, हम अच्छी तंदुरुस्ती पाते हैं। तो जब आप अन्य भाषा में प्रार्थना करेंगे जब आप वचनों को पढ़ेंगे तो विश्वास सुनने और सुनना मसीह के वचन से होता है। और उसके साथ साथ जैसे यहूदा की किताब में हमने पढ़ा कि अनन्य भाषा में प्रार्थना करने से हम अपनी विश्वास हमारा इंक्रीज होता है, हमारी आत्मिक उन्नति होती है, पहला कुरिन्थियों चौदह दो के मुताबिक। तो इससे क्या होगा, आप चंगाई पाएंगे, आपके जिस्मों में, आप शरीर के ऊपर चंगाई को महसूस करेंगे। तो आए हम कुछ समय अन्य भाषा में प्रार्थना करना शुरू हो जाएं। जितने लोग भी अनन्य भाषा में प्रार्थना करते हैं, अनन्य भाषा में प्रार्थना करें, शर्माए ना, डरे ना। बाइबल में लिखा है किसी को अनन्य भाषा में प्रार्थना करने से ना रोको, क्योंकि जो अनन्य भाषा में प्रार्थना करता है, क्या लिखा है, वो अपनी ही उन्नति करता है। किसी और देश की भाषा बोलने से आत्मिक उन्नति नहीं होती, लेकिन अनन्य भाषा में प्रार्थना करने से आत्मिक उन्नति होती है। आज परमेश्वर ऐसी ही आत्मिक उन्नति आपको देना चाहते हैं। तो कुछ समय मेरे साथ मिलकर अन्य भाषा में प्रार्थना करें। रिखा रहा थोरा बा या रहा साकारा बा थिया रहा थिया रहा सेखे या रहा तेरे। और मेरी प्रार्थना है यीशु मसीह के नाम में, जितने लोग पिता परमेश्वर पवित्र आत्मा का बपतिस्मा नहीं पाए, यीशु मसीह के नाम से होने दे, आज छू दे। या रहा थी, इनके होठ खुल जाए, इनकी जुबान खुल जाए। आज ये सिर्फ अपनी समझ के मुताबिक नहीं, अपनी समझ के मुताबिक धन्यवाद करते हुए नहीं, लेकिन अनन्य भाषा में बोलना शुरू हो जाएं, नए नए शब्द बोलना शुरू हो जाएं, जिसका हो सकता है इनको मतलब पता ना हो, जिसका हो सकता है आप अपनी इच्छा के मुताबिक अनुवाद भी दें, लेकिन होने देखिए सब अनन्य भाषा में बोले। जितने लोग ये प्रोग्राम देख रहे हैं, या रहा थी या रहा मा सखा रहा थारा बाबा बखारा बाबा रा सेखे या रहा मा थी या रहा सेखी या रहा थी या रहा। पिता होने दे, स्पर्श करे, पवित्र आत्मा छू दे, पवित्र आत्मा के बपतिस्मा की घोषणा करता हूं यीशु मसीह के नाम से। आपकी उपस्थिति इनको स्पर्श करे, इनकी जिंदगियों को छू दे, आत्मिक वृद्धि आए, आत्मिक उन्नति आए। रिखा रहा थी या रहा शोखो राबा थेरे या हरी खा रहा निया नहा थी या रहा शिखिया। यीशु के नाम से मैं इस बात की घोषणा करता हूं, आपके शरीर पर से बीमारी छोड़कर चली जा रही है, रोग आपको छोड़ के चले जा रहा है, दुख आपको छोड़कर जा रहे हैं, आपकी जिंदगी के हालात बदल रहे हैं। रिखा राबा से आप कर्जे से बाहर आ रहे हैं, आप कर्जे से बाहर आ रहे हैं, आप कर्जे से बाहर आ रहे हैं। रिखा रहा थी राबा। नई नौकरी पाने के रास्ते खुल रहे हैं, नए नए व्यापार करने के रास्ते खुल रहे हैं। रिखा रहा थी राबा। व्यापार में उन्नति आ रही है, व्यापार में उन्नति आ रही है, यीशु मसीह के नाम से व्यापार में उन्नति आ रही है, आपके घर में शांति आ रही है, आपके शादी के रिश्ते जुड़ रहे हैं यीशु मसीह के नाम से। कारा हाथिया नहा माथी आ रहा बस से के या रहा थौरिया हानिया नहा से की आ रहा बात है। पिता मैं आपका धन्यवाद करता हूं, धन्यवाद करता हूं। आंखों की तकलीफें जा रही हैं, आंखों की एलर्जी, आंख के पीछे किसी के गिल्टी है, आंख के पीछे की तरफ स्कैनिंग में आया है, आपने टेस्ट करवाया है, एक गिल्टी है पीछे की तरफ, दर्द रहती है आपकी आंख में। यीशु आपको इसी समय चंगा कर रहे हैं। या नहा थिया नहा मा सा रहा थोराबा या रहा थिया रहा बा थिया ना महासिकिया। सांस की तकलीफ ठीक हो रही है, सांस की तकलीफ ठीक हो रही है। तेज सांस लेना शुरू हो जाए। कुछ लोगों को अस्थमा का रोग छोड़कर जा रहा है। अस्थमा का रोग बचपन से है, बचपन से है, बचपन से है, छोटी उम्र से। मैं एक भाई को देखता हूँ, छोटी उम्र से ही, छोटी उम्र से, तीन चार पाँच साल की उम्र से मैं देखता हूँ अस्थमा का रोग है। रिया रहा थिया रहा बासा छोड़कर जा रहा है। किसी को मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, मिर्गी होता है। यीशु के नाम से, यीशु के नाम से, आपके ऊपर नहीं, आपके रिश्तेदार के ऊपर जो इस समय ये प्रोग्राम नहीं देख रहे, परमेश्वर उनको छू रहे हैं। आपका भाई है, आपका भाई है, मिर्गी पड़ता है बहन, प्रभु छू रहे हैं आपके भाई को यीशु मसीह के नाम में। रीखा रहा थी रहा सिकिया या ना हा या ना हा सुखो हाथी आराबा। प्रभु की बारी उपस्थिति इस जगह में है। मैं चाहता हूं हर कोई मेरे साथ जुड़ जाए। या ना हाथिया रहा शुखो या ना हाथिया ना हाथो रहा बा साकाराबा या रहा थिया रहा शिखो रहा थिया रहा या रहा थिया रहा सिकिया या रहा। किसी बहन को अपने बालों की चिंता है, बाल बहुत चढ़ते हैं, गुच्छम गुच्छा उतरते हैं, सर के कई हिस्सों में छेद से बन गए हैं क्योंकि वहां बाल नहीं है, आपको शर्मिंदगी होती है। परमेश्वर का आत्मा आपको छू रहा है, चंगाई दे रहा है। या रहा थी या रहा से किए। पिता मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। होने दे अपनी कलीसिया को छुए। आपने कहा मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा और अधोलोक के फाटक इसके खिलाफ प्रबल नहीं होंगे। यीशु अपनी कलीसिया को बनाए, अपने लोगों को बनाए, इनकी जिंदगियों को बनाए। वही आत्मा जिसने यीशु को मुर्दों में से जिलाया, आज इनकी जिंदगियों को छू दे। आपका धन्यवाद करता हूँ यीशु मसीह के नाम में, आमीन, आमीन।